लोक आस्था के महापर्व छठ की शुरुआत हो चुकी है और चारों ओर छठ पर्व की धूम देखने को मिल रही है। घर घर छठी मैया के गीत बज रहे हैं और चूल्हे में ठेकुआ प्रसाद तैयार हो रहा है। 4 दिवसीय छठ पर्व की रौनक ऐसी ही होती है जिसमें न सिर्फ आपका परिवार, आपके घर परिवार के लोग, बल्कि आपके आस पड़ोस के लोग भी रम जाते हैं। बता दें कि छठ पर्व की शुरुआत 17 नवंबर से हो चुकी है और 20 नवंबर को उगते हुए सूर्य को अर्घ देने के बाद छठ पूजा संपन्न हो जाएगी। उगते हुए सूर्य को तो बाकी दिनों में भी अर्घ दिया जाता है, लेकिन छठ एकमात्र ऐसा पर्व है जिसमें डूबते हुए सूर्य को भी अर्घ देने की परंपरा है। ये इस बात का संदेश देता है कि अस्त के बाद उदय जरूर होता है। वहीं इसके पीछे एक मान्यता ये भी है कि जिसके मुताबिक सूर्य जब अस्त होते हैं तो वो अपनी दूसरी पत्नी प्रत्यूषा के साथ, यानी कि सूर्य की अंतिम किरण के साथ रहते हैं, जिसे अर्घ देने से आपकी मनोवांछित कामना पूरी होती है। कार्तिक शुक्ल की षष्ठी तिथि को ढलते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है, जो कि इस साल 19 नवंबर 2023 को है। वहीं 20 नवंबर 2023 को कार्तिक शुक्ल सप्तमी के दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाएगा। इसे उषा अर्घ या फिर उदयमान सूर्य अर्घ भी कहा जाता है। इस तरह इन दोनों दिनों में अर्घ देने के बाद ही छठ व्रत संपन्न होता है। लेकिन इस बात का विशेष आपको ध्यान रखना है कि छठ पूजा में सूर्य देव को अर्घ समय पर दें। इसलिए इस बात को आप इस वीडियो के जरिए जान लीजिए कि आपके शहर में छठ पूजा के लिए संध्या और उषा सूर्य का क्या समय है। तो बता दें 19 नवंबर को सूर्यास्त का समय दिल्ली में शाम 5:26 का है। वहीं मुंबई में बात करें तो यहाँ शाम 5:59 का है। पटना में शाम 5:59 का है। भागलपुर में शाम 5:52 पर सूर्यास्त होगा। वाराणसी में शाम 5:08 पर, धनबाद में शाम 4:57 पर और कोलकाता में शाम 4:51 पर। वहीं 20 नवंबर को सूर्योदय का समय दिल्ली में बात करें तो ये 6:47 पर होगा। मुंबई में सुबह 6:48 पर होगा। भागलपुर में सुबह 6:02 पे होगा। वाराणसी में सुबह 6:18 पर, धनबाद में सुबह 6:01 पर और कोलकाता में सुबह 5:52 पर। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। जल्द वापस आएंगे इसी से जुड़ी तमाम जानकारियों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए inkhabar पर।